अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो के अंदर हम Endocytosis और Exocytosis प्रोसेसेस को डिफ्रेंशिएट करेंगे। ये दोनों प्रोसेसेस active transport की टाइप हैं और active transport क्या होती है? ऐसी ट्रांसपोर्ट जिसमें एनर्जी यूटिलाइज हो। तो इसका मतलब है ये जो प्रोसेस है बहुत ईजिली नहीं हो रहा होगा, इसमें एनर्जी यूज़ होगी तब चीज़ों की ट्रांसपोर्ट होगी cell के अंदर और cell से बाहर। ठीक है, जैसे कि हम छोटे छोटे molecules की बात करते रहे हैं कि cell के अक्रॉस इन एंड आउट जो छोटे molecules की ट्रांसपोर्ट होती है वो फ्रीली होती है, जिसे हम पैसिव ट्रांसपोर्ट भी बोलते हैं। उसमें एनर्जी भी रिक्वायर नहीं होती और molecules के लिए plasma membrane में छोटे छोटे रास्ते हैं जहाँ से वो molecules in and out easily जा सकते हैं। बट cells को कुछ लार्जर molecules की भी ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, यूटिलाइजेशन के लिए। या cells के अंदर कुछ लार्ज particles बन रहे हैं और वो cell को ज़रूरत नहीं है, एज अ वेस्ट प्रोडक्ट हैं, वो cell से बाहर भेजने हैं, तो ऐसे लार्ज particles को plasma membrane अलाउ नहीं करती बाहर जाने के लिए या अलाउ नहीं करती cells के अंदर आने के लिए। तो ऐसे प्रोसेसेस ज़रूरी भी हैं। तो इन प्रोसेसेस को active transport के ज़रिए इन एंड आउट cell के अंदर और बाहर भेजा जाता है। तो ये प्रोसेसेस फिर Endocytosis और Exocytosis दो तरीक़ों से होते हैं। सो, सबसे पहले Endocytosis पढ़ते हैं। Endocytosis नाम से जाहिर है कि cell के अंदर कोई चीज़ एंट्री कर रही है। सो Endocytosis एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें large particle, large molecules, even sometime whole cell जो दूसरे cell के अंदर एंट्री कर रहा है, दूसरे cell के अंदर inside, inside of cell entry कर रहे हैं। ठीक है, so intake of large molecule even whole cell into the cell, cell के अंदर जब कोई लार्ज particle एंट्री करेगा उस प्रोसेस को Endocytosis बोलेंगे। ठीक है, ओके। Endocytosis की फिर फर्दर दो टाइप्स, तीन टाइप्स हैं, यहाँ पर हम दो को ही मेंशन करेंगे। पहली टाइप आ गई phagocytosis. फैगो मीन ईटिंग, ठीक है। सो phagocytosis ऐसा प्रोसेस है, Endocytosis की टाइप का एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें cells के अंदर सॉलिड particles की एंट्री हो रही होती है। सो सॉलिड सॉलिड particles का जब इनटेक होगा उसे हम phagocytosis बोलेंगे। इसमें हम एग्जांपल की अगर हम बात करें तो एमीबा जो अपनी फूड खाता है ना, वो phagocytosis के प्रोसेस से खाता है, और जो टाइप है Endocytosis की। फॉर एग्जांपल ये हमारे पास एक cell आ गया, ठीक है, ये cell की मेम्ब्रेन है, ये cell का साइटोप्लाज्म है, ठीक है। Cell की मेम्ब्रेन क्या कर रही है, एक बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया को इन्वेजिनेट होकर यानी अंदर को घुस के फोल्ड होकर बैक्टीरिया को इनसाइड, cell के इनसाइड ले रही है। फिर ये मेम्ब्रेन क्या होती है, ऐसे पूरी लिपट जाती है और ये वेसिकल अलग हो जाता है और साइटोप्लाज्म में इस तरीके से एंट्री कर जाता है। अब ये डिपेंड करता है कि वो molecule खुराक है उसे डिस्ट्रॉय करना है, उसे किस तरीके से यूज़ करना है, ये आगे फर्दर एक्टिविटीज़ होती है। सो cell के अंदर फूड ने एंट्री कर ली, इस प्रोसेस को Endocytosis बोलते हैं और ये सॉलिड पार्टिकल की एंट्री हुई, इसे Phagocytosis बोलेंगे। इसी तरीके से अगर यहाँ पर कोई पार्टिकल लिक्विड पार्टिकल्स होते तो उनकी एंट्री cell के अंदर Pinocytosis कहलाती, जो सेकंड टाइप है Endocytosis की। सो Pinocytosis क्या है? लिक्विड पार्टिकल्स का इंटेक cell के अंदर is called Pinocytosis. और इसकी एग्जांपल आ जाती है हमारे पास माइक्रोविलाई, जो गट्स के अंदर यानी स्मॉल इंटेस्टाइन के जो वाल के सेल्स होते हैं उनके ऊपर जो माइक्रोविलाइज होती हैं जो plasma membrane का पार्ट हैं, तो वो अलाउ करती हैं Pinocytosis या वाटर particles को अपने अंदर इनटेक करने की कोशिश करते हैं। अब वाटर आप जानते हैं कि ऑस्मोसिस के ज़रिए भी एंट्री करता है, बट क्या है कि वाटर के अंदर बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं। सो वाटर बल्क में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए। सो अगर वाटर ख़ुद अकेला अकेला एंट्री करेगा तो न्यूट्रिएंट्स कहाँ जाएंगे, वो तो डेफिनेटली ज़ाया हो जाएंगे। सो सम टाइम वहाँ पर, बल्कि most of the time pinocytosis के ज़रिए भी सेल्स क्या कर रहे होते हैं, वाटर को इंटेक कर रहे होते हैं। और Pinocytosis के ज़रिए क्या होगा, यहाँ पर वाटर के बहुत सारे molecules हैं, ये वेसिकल बनेगा, उन वाटर molecules को इंटेक कर लेंगे और उन वाटर molecules के साथ न्यूट्रिएंट्स भी जो है ना वो cell के अंदर चले जाएंगे। तो ये कन्फ्यूजन होती है स्टूडेंट्स को कि वाटर ऑस्मोसिस के ज़रिए एंट्री कर रहा है तो फिर Pinocytosis में क्या है। तो Pinocytosis में ये है कि वाटर की एंट्री हो रही है बट उसके साथ जो न्यूट्रिएंट्स वगैरह हैं वो भी एंट्री कर रहे हैं। सो ये एक बेनिफिशियल प्रोसेस हो जाता है। इसके अलावा Phagocytosis में मैंने आपको वाइट ब्लड cell की एग्जांपल नहीं दी, जो हमारे वाइट ब्लड सेल्स होते हैं स्पेशली न्यूट्रोफिल्स जिन्हें कहा जाता है, तो हमारी बॉडी के अंदर अगर कोई पैथोजन एंटर हो जाए तो वो पूरे पैथोजन को ईट कर देते हैं, पूरे के पूरे cell. अगर बैक्टीरिया को खा रहे हैं पूरे cell को खा रहे हैं। इसके अलावा हमारे अपने सेल्स वायरस से इन्फेक्ट हो जाएं तो वो सेल्स क्या करते हैं, अपने हमारे अपने सेल्स को, उन्हें पता होता है कि इसके अंदर वायरस है तो इस cell को ही डिस्ट्रॉय कर देते हैं, तो पूरे के पूरे cell को ईट करते हैं, उनके ऊपर लाइसोजाइम वगैरह सिक्रीट करते हैं, वो पूरा का पूरा cell destroy हो जाता है। और इसी दौरान हमारे अपने cell, white blood cell भी डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, जिसकी वजह से पस वगैरह क्रिएट होती है, बनती है। ठीक है। सो ये आ गई Endocytosis की दो टाइप। तीसरी टाइप है receptor mediated endocytosis, यानी यहाँ पर plasma membrane पर कोई रिसेप्टर अटैच होगा तब ही ये particle एंट्री कर सकेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसे सेपरेट वीडियो में हम देखेंगे। इसकी बहुत ज़्यादा यूज़फुल इम्पैक्ट है हमारी बॉडी के अंदर, यानी बाहर बहुत सारे particles हैं डिफरेंट टाइप के, सिर्फ स्पेसिफिक टाइप के particle को अंदर लेकर आना है तो उसके लिए स्पेसिफिक रिसेप्टर होगा, वो अटैच होगा तो स्पेसिफिक particle ही एंट्री कर पाएगा। तो ये बहुत यूज़फुल एक प्रोसेस है। ओके, अब हम चलते हैं Exocytosis की तरफ। इसका रिवर्सल कर लें जी। Endocytosis में cell के अंदर एंट्री हो रही है लार्ज particles की, Exocytosis में cell से लार्ज particles बाहर जा रहे हैं with the use of energy. ये प्रोसेसेस एनर्जी यूटिलाइज करते हैं, एटीपी की कंजम्पशन होती है। सो रिमूवल या secretion of larger molecule from the cell is called exocytosis.
एग्जाम्पल की अगर हम बात करें, जैसा कि सिक्रीशन ऑफ वेस्ट, सेल के अंदर कोई वेस्ट प्रोडक्ट्स बन रहे हैं, यूरिया, यूरिक एसिड, उसको सेल्स बाहर भेज रहे हैं, तो इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे, exocytosis. फिर सिक्रीशन ऑफ प्रोटीन, सेल्स कुछ प्रोटीन्स को भी सिक्रीट करते रहते हैं, ठीक है। कुछ प्रोटीन्स होती हैं जो सेल से बाहर भेजनी होती हैं। अब प्रोटीन्स बड़े पार्टिकल्स हैं, वो plasma membrane से आसानी से मूव नहीं कर सकते, इसलिए उन्हें इसी तरीके से वेसिकल में लपेटा जाता है। गोल्जी बॉडी वेसिकल में लपेटता है उन प्रोटीन्स को, और इस तरीके से सेल की तरफ वो वेसिकल आता है। सेल की plasma membrane के साथ ये plasma membrane ज्वाइन होती है और यहाँ से जो particles हैं plasma membrane ज्वाइन रह जाती है और particles रिलीज़ हो जाते हैं सेल के आउटसाइड। सो ये सेल का इनसाइड है, साइटोप्लाज्म आ गया, ये plasma membrane आ गई, ये let's suppose ये हमारे पास आ गई न्यूरोट्रांसमीटर। एग्जांपल की अगर हम बात करें तो न्यूरोट्रांसमीटर्स, ठीक है, ये हमारे पास न्यूरोट्रांसमीटर्स आ गए। न्यूरोट्रांसमीटर्स बेसिकली प्रोटीन्स होती हैं जो नर्वस सिस्टम को रन कर रही होती हैं, यानी एक नर्व से सिग्नल लेकर दूसरे नर्व की तरफ जाता है। सो यहाँ पर इनके पास सिग्नल है, ये दूसरे नर्व को सिग्नल ट्रांसफ़र करेंगे, फिर वो नर्व आगे सिग्नल ट्रांसफ़र करेगी। सो ये हम डिटेल से स्टडी कर भी चुके हैं, आगे फिर भी स्टडी करते रहेंगे। सो ये बेसिकली ये प्रोसेस है exocytosis की एक टाइप है कि प्रोटीन्स जो हैं वो सेल से बाहर निकल रही हैं और इसमें एनर्जी यूटिलाइज हो रही है, और इस तरीके से एक वेसिकल में लिपटी हुई प्रोटीन्स हैं जहाँ पर plasma membrane के साथ ये वेसिकल की वाल अटैच हो जाती है, क्योंकि ये वाल मैच कर रही है इसके साथ, और बीच में जो particles हैं वो बाहर निकल जाते हैं। सो कंक्लूड करते हैं, endocytosis और exocytosis active transport की एक टाइप है और दोनों प्रोसेसेस में क्या हो रहा है, endocytosis में लार्ज पार्टिकल सेल्स के अंदर एंट्री कर रहे हैं और exocytosis में लार्ज पार्टिकल सेल से बाहर निकल रहे हैं। सो endocytosis की फर्दर हमने टाइप्स देखी कि phagocytosis, अगर सॉलिड पार्टिकल सेल्स के अंदर जा रहे हों तो उसे phagocytosis बोलेंगे, अगर लिक्विड पार्टिकल सेल्स के अंदर एंट्री कर रहे हों उसे pinocytosis बोलेंगे। Particles एंट्री कैसे करेंगे, बाहर पड़े हैं, सेल की जो plasma membrane है वो अंदर को फोल्ड होगी और उस पार्टिकल के गिर्द इस तरीके से वेसिकल बना के उसे पॉप अप कर लेगी, सेल के अंदर एंट्री कर लेगा। सो यहाँ पर ये plasma membrane जो है वो लिपट के उस पार्टिकल के अराउंड लिपटी हुई है। अब इस पार्टिकल की आगे फैट है कि इसके साथ क्या होना है सेल के अंदर, ठीक है। तीसरी टाइप receptor mediated endocytosis जो हम सेपरेटली डिस्कस करेंगे। एग्जांपल की अगर हम बात करें endocytosis में एमीबा अपनी खुराक जो है वो endocytosis के ज़रिए खाता है। वाइट ब्लड सेल्स जो हैं वो दूसरे सेल्स को इंटैक करते हैं endocytosis के प्रोसेस से। माइक्रोविलाई pinocytosis कर रहे होते हैं और exocytosis सेल से बाहर जो लार्ज molecules निकलते हैं, सिक्रीट होते हैं, उसे exocytosis बोलते हैं। एग्जांपल हमारे पास आ जाती है सेल के अंदर जो वेस्ट particles बनते हैं उनकी, और जो प्रोटीन्स जैसा कि न्यूरोट्रांसमीटर्स वगैरह, ये सारी exocytosis प्रोसेस के ज़रिए सेल से बाहर निकलती हैं। होपफुली आपको लेक्चर समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक मिलते हैं। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।